हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल प्रोवेक्ट फाइनेंशियल सॉल्यूशंस में और मैं आपका प्यारा दोस्त GONIK। तो दोस्तों, आपने देखा होगा कल मंडे को मैंने कोई भी वीडियो पोस्ट नहीं करी क्योंकि मैं सोच रहा था कि मैं क्या वीडियो बनाऊं, क्योंकि निफ्टी तो आप देख रहे हैं दो हफ्ते हो गए हैं उसको कंसोलिडेट कर रहा है, कभी 100 पॉइंट ऊपर कभी 200 पॉइंट नीचे, एक रेंज बाउंड हो गया है निफ्टी। और मेरे क्लाइंट्स मेरे को रोज़ एक ही चीज़ पूछते हैं कि भैया आज अब निफ्टी कहाँ जाएगा, ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा, निफ्टी में आने वाले दिनों में अप ट्रेंड रहेगा या डाउन ट्रेंड रहेगा। इसका तो मतलब इतना मेरे को जजमेंट अभी नहीं हो पा रही क्योंकि मैंने सभी कुछ देखने की कोशिश करी और मैंने सोचा कि चलो क्यों ना हम सेक्टोरल इंडाइसिस के टेक्निकल चार्ट्स को स्टडी करते हैं, वहाँ से हमारे को कुछ आइडिया मिलेगा कि क्या निफ्टी ऊपर जा सकता है अभी कि नहीं जा सकता। तो मैंने BANK NIFTY और NIFTY AUTO दोनों के टेक्निकल चार्ट्स को बहुत अच्छे से स्टडी किया और मेरे को ये पता लगा, जो मैं अभी आने वाली आपको वीडियो में बताऊंगा कि मतलब क्या टारगेट्स BANK NIFTY और NIFTY AUTO में आ सकते हैं। चलो दोस्तों स्टार्ट करें। तो ये है BANK NIFTY का टेक्निकल चार्ट। इसमें जैसे आप पिंक लाइन देख रहे हैं और 50 डे मूविंग एवरेज की लाइन है और जो ब्लू लाइन है वो 100 डे मूविंग एवरेज की लाइन है। आप अगर देख पाए तो आप देखें कि जो सी पिंक लाइन है इसको हमारी कैंडल ने तोड़ दिया है और ये बीच में जो सी रेड लाइन मैंने ड्रॉ की है, रेड लाइन के बीच में और ब्लू लाइन के बीच में ये कैंडल अभी आ रही है। तो आने वाले दिनों में मेरे को जो लग रहा है निफ्टी एक बार मतलब निफ्टी बैंक एक बार बत्तीस हज़ार पाँच सौ से लेके बत्तीस हज़ार छः सौ के लेवल्स को टेस्ट कर सकती है। और ये चीज़ मैंने आपसे पंद्रह दिन पहले भी कही थी और एक हफ़्ता पहले भी कही थी जब BANK NIFTY तकरीबन चौंतीस हज़ार नहीं, जब BANK NIFTY पैंतीस, साढ़े पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस हज़ार पे भी था, तब भी मैंने कहा था कि ये एक बार बत्तीस हज़ार पाँच सौ पे हाथ लगा सकता है। आज दोस्तों BANK NIFTY चौंतीस हज़ार एक सौ चौरासी पॉइंट पे बंद हुआ है। आप आने वाले दिनों में देखेंगे जो सी ये ब्लू लाइन है ये रेड लाइन को जब भी टच करेगी ना तो निफ्टी एक बार नीचे आ सकता है BANK NIFTY. तो आपको उसके लिए अपनी प्रिपरेशन करके रखनी होगी कि अगर BANK NIFTY नीचे आता है साढ़े बत्तीस हज़ार के करीब तो आपको कौन से कौन से शेयर्स बाय करने हैं, वो आपको एक अपनी लिस्ट बनानी होगी। और अगर आपके पास कोई लिस्ट नहीं है तो आप अपने आ, क्या फाइनेंशियल एडवाइज़र से आप एडवाइस ले सकते हैं। मोर ओवर यहाँ से अगर बत्तीस हज़ार पाँच सौ का लेवल निफ्टी बनाई रखती है तो इसका जो अगला टारगेट है वो अनबिलीवेबल टारगेट है, वो फोर्टी थाउजेंड का टारगेट है। दोस्तों हर बड़े मुकाम को अचीव होने में टाइम लगता है, आपको पेशेंस दिखाना होगा और आपको एक लिस्ट बनानी होगी जो शेयर्स आप अभी भी बाय कर सकते हैं। मतलब आप बाय ऑन डिप्स पे अपनी रखिए। मेरे को तो अभी बहुत पॉजिटिव दिख रही है BANK NIFTY.
और अगर हम बात करें टेक्निकल इंडिकेटर्स की तो सबसे पहले बात करते हैं एमएसीडी की। एमएसीडी में आज नेगेटिव हिस्टोग्राम जो सा <clears throat> बन रहा था, वो डिक्रीज हो गया है, जो कि पॉजिटिव है नेचर में। मतलब हो सकता है कि आने वाले दिनों में BANK NIFTY पॉजिटिव हो जाए। वैसे भी मंथली एक्सपायरी आ रही है, आपको पता ही है थर्सडे को एक्सपायरी है। उसके अलावा आरएसआई की बात करते हो आरएसआई आज तकरीबन तकरीबन 43 44 पे, नहीं 56 56 पे आज तकरीबन आरएसआई आज क्लोज हुआ है, वो भी पॉजिटिव है नेचर में। अब बात करें एडी की डीएमआई की, डायरेक्शनल मूवमेंट इंडेक्स की, तो एडीएक्स जो सा है वो स्ट्रेंथ पकड़ रहा है बायर के साथ, जो कि अगेन पॉजिटिव है मार्केट के लिए। तो मैंने अपने क्लाइंट्स को BANK NIFTY में से एक्सिस बैंक और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में बाइंग की कवायद की हुई है कि आप जब भी डिप्स पे आए शेयर ये दोनों तो इसको बाय कीजिए। और अगर आप भी टारगेट्स जानना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी सब्सक्रिप्शन को आप ले सकते हैं। उसके लिए आप मुझे मैसेज भी डाल सकते हैं और मेरे पर्सनल नंबर पे भी आप मेरे मेरे से कंटेक्ट कर सकते हैं। बात करते हैं Nifty AUTO के टेक्निकल चार्ट की। तो दोस्तों जहाँ से मैंने रेड लाइन ड्रॉ कर रखी है जहाँ पे लिखा है 95 सपोर्ट, तो ये आ, इसमें आ, क्या कहते हैं Nifty AUTO में 9500 का सपोर्ट जोन है, जहाँ पे एक बार Nifty AUTO टच कर सकता है 9500 के लेवल्स को। और बात करें पिंक लाइन की, तो pink line 50 day moving average की लाइन है और जो ब्लू लाइन है वो 100 डे मूविंग एवरेज की लाइन है। तो जैसे आप देख पा रहे हैं कि 50 डे मूविंग एवरेज की लाइन को कैंडल ने तोड़ दिया है और ये हो सकता है कि कल परसों या दो चार पाँच दिन में जब भी निफ्टी में एक गिरावट आए तो ये ब्लू लाइन को टच करे, और जब ये ब्लू लाइन को टच करेगी तो हमारे जहाँ से लेवल्स बनेंगे वो बनेंगे 9500 से 9600 के लेवल्स। तो उसके अलावा अगर हम बात करें और इसके अलावा अगर हम बात करें टारगेट्स की, तो Nifty AUTO में आने वाले दिनों में मुझे 12000 तक के लेवल्स दिख रहे हैं। अगर ये 9500 के लेवल्स को सस्टेन कर पाता है और अगर उसके ऊपर रह पाता है, आज Nifty AUTO दस हज़ार एक सौ सतासी पॉइंट पे जाके बंद हुई। अब हम दोस्तों बात करेंगे टेक्निकल इंडिकेटर्स की। सबसे पहले बात करेंगे एमएसीडी की। तो एमएसीडी में आज नेगेटिव हिस्टोग्राम जो सा बना हुआ था काफ़ी दिनों से, वो थोड़ा सा डिक्रीज हुआ है, जो कि पॉजिटिव है नेचर में अपनी। और उसके बाद बात करेंगे आरएसआई की। आरएसआई आज 43 पे था, जो कि अभी भी नेगेटिव है, क्योंकि आरएसआई हमने पढ़ा हुआ है कि जब तक आरएसआई 50 से नीचे रहती है तो वो उसको नेगेटिव माना जाता है। उसके बाद डीएमआई की बात करेंगे। डीएमआई में जैसे एडीएक्स की स्ट्रेंथ है वो विद सेलर्स है, जो कि अभी भी नेगेटिव है। वो मतलब आने वाले दिनों में अभी भी आ, आ, निफ्टी ऑटो में नीचे के लेवल्स आपको देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों अपनी लिस्ट बनाइए। Overall bank Nifty Nifty auto positive है ओवरऑल। अपने स्टॉक्स की लिस्ट बनाइए, गिरावट पे उसको बाय कीजिए। मैं आपको बताता हूँ मैंने कौन से कौन से शेयर्स निफ्टी ऑटो के अपने क्लाइंट्स को बाय करने के लिए बोला हुआ है। तो दोस्तों सबसे पहले मैंने जो स्टॉक अपने क्लाइंट्स को बताया हुआ है वो है अशोक लेलैंड, दूसरे नंबर पे है टाटा मोटर्स और तीसरे नंबर पे है महिंद्रा एंड महिंद्रा। ये तीनों शेयर्स मैंने अपने क्लाइंट्स को बाय करने के लिए बोला हुआ है। अगर आपको भी टारगेट्स जानने हैं इनके तो आप कृपया करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझसे संपर्क करने की कोशिश कीजिए। और आपने पिछली वीडियोस में देखा होगा मैंने निफ्टी फिफ्टी में भी दावा किया था कि वो आ, क्या कहते हैं चौदह हज़ार तीन सौ पचास के लेवल्स को टच करेगी, तो वो वाकई ही उसने वही लेवल को टच किया और वहाँ से उसने रिवर्सल मार लिया। तो मैं ऐसे हवा में टारगेट्स नहीं देता, मैं इसका टेक्निकल एनालिस्ट हूँ, मैं स्टडी कर रखी है, छः साल का मुझे एक्सपीरियंस है, I am a certified technical analyst. दोस्तों अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों thank you, love you, bye bye, okay.